Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं डीआरडीओ अप्रेंटिस की भर्ती निकली हुई है और इस भर्ती के लिए क्या-क्या चाहिए, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, इसके दौरान जब आप नौकरी करेंगे तो उसके दौरान आपको कितनी सैलरी मिलेगी। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप सभी को पता ही है, इसका जारी हो चुका है। इसके फॉर्म भरने की अंतिम तिथि लास्ट डेट 29 जनवरी 2021 है। मेल और फीमेल दोनों प्रकार के कैंडिडेट इसमें फॉर्म भर सकते हैं। बहुत बड़ी भर्ती मानी जा रही है और अगर आप इसमें फॉर्म भरते हैं, कितने पदों पर आखिरकार ये भर्ती है, कितने पदों पर है, तो आप सभी को बता दूं कि अगर आप इसमें फॉर्म भरते हैं तो 50% तो आपका सिलेक्शन वैसे ही हो जाता है, क्योंकि इस प्रकार की वैकेंसीज में बहुत कम फॉर्म भरे जाते हैं। तो आप फॉर्म ज़रूर भरिएगा अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं। गाइज, आप सभी को बता दूं, अगर आप डीआरडीओ की तैयारी कर रहे हैं, डीआरडीओ एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि डीआरडीओ में अगर आप सपना रखते हैं, डीआरडीओ में आप अपना एक मतलब सीरियस कैंडिडेट है और आप चाहते हैं कि defence research and development organisation DRDO में मुझे भर्ती होना है, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ डीआरडीओ के एमटीएस के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से समर्पित है। डीआरडीओ की कोई भी न्यूज़ होती है सबसे पहले हम आपके लिए लाई लाते हैं और डीआरडीओ के लिए क्लासेस भी चलाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, समय न गंवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पहुंचते हैं अपने पेज पर। प्यारे साथियों, अब हम आ चुके हैं अपने पेज पर। DRDO GTRE Apprentice Recruitment 2021 के लिए निकली है। Defence research and development organisation ने निकाली है, जिसकी पोस्ट नेम है जीटीआरई अप्रेंटिस। क्या क्या है इसके अंदर देखते हैं। तो सबसे पहले there is no application fee for all the candidates, यानी कि आपको कोई भी इसके अंदर फीस नहीं भरनी होगी। इसकी स्टार्टिंग डेट यानी कि आवेदन प्रक्रिया की जो शुरुआती दिन है यानी कि 7 जनवरी से आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं और इसकी अंतिम तिथि 29 जनवरी 2021 है। इसके अंदर जो भी स्टूडेंट फॉर्म भरेंगे उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और शॉर्टलिस्ट, शॉर्टलिस्ट डिक्लेयर किया जाएगा 21 फरवरी 2021 को। फाइनल सेलेक्टेड लिस्ट जो आएगी वो 1 मार्च 2021 को आएगी और इसकी ज्वाइनिंग की जो डेट होगी वो 1 अप्रैल 2021 होगी। जॉब लोकेशन की बात करें फ्रेंड्स तो जॉब लोकेशन इसकी बेंगलुरु रहने वाली है। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम एज 27 वर्ष होनी चाहिए। Age limit as on 5 जनवरी 2020 तक काउंट की जाएगी। Age relaxation upper age limit as per rules, ये नोटिफिकेशन में बाकायदा सब कुछ मेंशन किया गया है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें फ्रेंड्स तो नंबर ऑफ पोस्ट इसमें 150 पद है। ये मतलब ये मान लीजिए 150 पद बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि इस प्रकार की वैकेंसीज में जब अप्रेंटिस के पदों पर भर्ती निकलती है तो बहुत कम ही लोग इसमें फॉर्म भरते हैं, लेकिन आप लोग ज़रूर फॉर्म भरिएगा। और 150 पदों पर ये भर्ती निकली हुई है, बहुत बड़ी भर्ती मानी जा रही है।
वैकेंसी डिटेल्स क्या हैं ये भी देख लेते हैं। DRDO GTRE apprentice recruitment online form, तो post name GTRE apprentice, trade wise vacancy detail देख लेते हैं। ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए एमई या प्रोडक्शन के लिए थर्टी पोस्ट है, एरोनॉटिकल एरोस्पेस के लिए इसमें पंद्रह पद हैं। अगर बात करें ई ई, ई सी और ई आई के लिए बारह पद हैं, सी एस, सी ई या फिर आई एस या आई ई के लिए यहाँ पर अठारह पद रखे गए हैं। मटेरियल साइंस के लिए चार पद हैं, सिविल, सिविल इंजीनियरिंग के लिए एक पद है, डिप्लोमा अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर एम ई प्रोडक्शन के लिए पंद्रह पद रखे गए हैं। अगर बात करें फ्रेंड्स आईटीआई अप्रेंटिस की, तो मैकेनिक्स, जो मैकेनिक होते हैं उनके लिए पाँच पद, फिटर के लिए आठ पद, टर्नर के लिए पाँच पद, इलेक्ट्रीशियन के लिए चार पद और वेल्डर के लिए यहाँ पर दो पद खाली हैं। इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो इलेक्ट्रीशियन के लिए चार पद, वेल्डर के लिए दो पद, सीट मेटल, मेटल वर्कर के लिए दो पद, कोपा के लिए इसमें बारह पद है, हेल्थ सेफ्टी के लिए दो पद हैं। अब बात करते हैं पे स्केल की। आखिरकार इसके अंदर पे स्केल क्या होगा, तो बीई बीटेक के लिए नौ हज़ार रुपये पर मंथ, डिप्लोमा के लिए आठ हज़ार रुपये पर मंथ और आईटीआई के लिए सात हज़ार पर मंथ। ये आपकी ट्रेनिंग के दौरान ऐसा होता है। नेक्स्ट फ्रेंड्स बात करें कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर candidate having BE BTech engineering degree related stream in any recognized university in India, तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए candidate having diploma in engineering in a related in stream recognized board in India. ITI apprentice की बात करें तो candidates having ITI certificate in related trade from a recognized institute के थ्रू, तो आप इसमें भी फॉर्म भर सकते हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो इसके अंदर जो मोड ऑफ सिलेक्शन है वो selection will be, selection will be based on written examination और इंटरव्यू के आधार पर इसमें आपको भर्ती किया जाएगा। फ्रेंड्स इसका ये नोटिफिकेशन है, मैं नोटिफिकेशन की भी थोड़ी सी आ, दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन क्या है। तो नोटिफिकेशन इसका रक्षा मंत्रालय की तरफ से आया है, रक्षा अनुसंधान था विकास संगठन यानी कि gas turbine research institute establishment की तरफ से है और इसमें आप कंप्लीट डिटेल देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आ, मतलब ये तो एक स्क्रीनशॉट ही है इसका, अगर आपको कंप्लीट देखना है तो आप इसकी साइट पर जाकर देख सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, डीआरडीओ की ऑफिशियल वेबसाइट पर। सो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।